हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल में। तो दोस्तों, आज का जो ट्रिक है बहुत ही अल्टीमेट होने वाला है, क्योंकि ये ट्रिक जो है बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके लिए और इससे क्या होगा, आपकी डिवाइस की जो परफॉर्मेंस है वो बिल्कुल फास्ट हो जाएगी। तो ये बहुत ही कमाल का ट्रिक है और ये ट्रिक आपके हर एक एंड्रॉयड डिवाइस में रहती है। जैसे कि आपके हर एक एंड्रॉयड डिवाइस में क्रोम ब्राउज़र रहता है ना, वही क्रोम ब्राउज़र जो है आपको बहुत सारी ट्रिक्स देता है, लेकिन इसका यूज़ जो है बहुत ही कम लोग करते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारी ट्रिक्स हैं आपके क्रोम ब्राउज़र में और क्रोम ब्राउज़र के थ्रू ही आप जो है अपने फ़ोन को फास्ट कर सकते हैं और यहाँ पे आपको और भी बहुत सारी अल्टीमेट ट्रिक्स देखने को मिलेंगी क्रोम ब्राउज़र में, ठीक है। तो कौन सी वो ट्रिक्स है, आपने कैसे उन्हें अप्लाई करना है, कैसे फाइंड आउट करना है, मतलब कि क्या करना है, टोटली मैं आपको यहाँ पे पूरा डिटेल में बताऊंगा। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा कि आप अपनी डिवाइस की बैटरी को इंक्रीज़ कैसे करेंगे वो क्रोम ब्राउज़र की वजह से। तो बैटरी को इंक्रीज़ करेंगे और अपने डिवाइस को फास्ट भी करेंगे, वो एक अकेली एक सेटिंग से, ठीक है। उसके बाद एक और ट्रिक है, उसके बारे में बताऊंगा। फिर उसके बाद जो है मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Downloading स्पीड को कैसे बढ़ाएंगे, ठीक है। तो ध्यान से देखना है, यहाँ पे बहुत ही क्लासिक आज का वीडियो होने वाला है। तो सबसे पहले जाना है आपने अपने क्रोम ब्राउज़र पे, ठीक है। क्रोम ब्राउज़र यहाँ पे आपका आ गया। तो सभी एंड्रॉयड डिवाइस में ये देखने को मिलता है। सबसे पहले तो क्या करना है आपने, इसको सिंपली ओपन नहीं करना है, ठीक है। तो हम इसको जो है यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करते हैं, लॉन्ग प्रेस कर दिया, फिर आपको इस तरह का मेन्यू यहाँ पे देखने को मिलता है। तो अब आपने यहाँ पे क्या करना है, देखने वाली बात है, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे आई बटन आएगा, ठीक है, आई बटन ऐप इन्फो या फिर आई बटन आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आई बटन और ऐप इन्फो का ऑप्शन देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो हम, हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है। क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद आप देखते हैं स्टोरेज पे जाते हैं, ठीक है। तो स्टोरेज पे जाने के बाद आप देखते हो यहाँ पे टोटल बन रहा है मेरा 215 एमबी। ये एप्लीकेशन कुल मिला के आपकी कितनी 30 या 40 एमबी की होगी ये एप्लीकेशन क्रोम ब्राउज़र की, लेकिन यहाँ पे आपको 215 एमबी यहाँ पे पड़ा हुआ है। तो ये आपके किसी काम का नहीं है, ये आपकी बैटरी को खर्च कर रहा है, ये आपके डिवाइस की परफॉर्मेंस को स्लो कर रहा है। तो क्या करना है, आपने यहाँ पे जाके इसे क्लियर मैनेज स्टोरेज पे जाना है यहाँ पे, ठीक है। मैनेज स्टोरेज, स्टोरेज पे चले गए, ठीक है। अब क्या करना है, आपने क्लियर ऑल डाटा यहाँ पे आपने कर देना है, क्लियर ऑल डाटा यहाँ पे कर दिया। उसके बाद आपकी यहाँ पे मेमोरी देख सकते हो 93 एमबी यहाँ पे बचा है, बाकी का यहाँ पे साफ हो चुका है, ठीक है। अब आ, आ जाएंगे हम बैक, ठीक है। बैक आ गए। बैक आने के बाद आपने क्या करना है, मैं आपको तीन ट्रिक्स बताऊंगा बहुत ही कमाल की अब, ठीक है। आपने यहाँ पे क्रोम ब्राउजर यहाँ पे सिंपली यहाँ पे ओपन करना है। जब आप इसको क्लियर करेंगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। मैं एक्सेप्ट कर दूंगा, फिर नेक्स्ट, फिर यस I am इन, फिर मैं आप, अ, क्रोम ब्राउजर को यहाँ पे ओपन कर लूँगा, ठीक है। तो सबसे पहली ट्रिक, तो आपने क्या टाइप करना है, यहाँ पे जाना है, यहाँ पे आपने सिंपली लिखना है क्रोम, ठीक है। लिख देते हैं यहाँ पे क्रोम, ठीक है, सॉरी स्पेलिंग गलत हो गई, क्रोम, ठीक है। तो क्रोम लिखने के बाद यहाँ पे ऑटोमेटिकली नीचे आपको देखने को मिल जाएगा क्रोम स्लैश you R L, ठीक है, ये वाला ऑप्शन नीचे आ जाएगा, ठीक है, ये आपके किसी भी जो है क्रोम ब्राउज़र में आ जाएगा। अब हमने इसको, इस वाले यू आर एल को आपने ओपन कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इसे ओपन करता हूँ। तो ओपन करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, मतलब इस तरह का पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपने क्या करना है, आप ध्यान से देखना, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारी सेटिंग्स मिल जाएंगी, आपने कोई भी सेटिंग यहाँ पे छेड़नी नहीं है, डिस्टर्ब नहीं करनी है। आपने सिंपली जहाँ मैं बोलूँगा वहाँ पे आपने क्लिक करना है। आपने जाना है Chrome device log, Chrome device log आपको ऑप्शन दिख रहा है ना, यहाँ पे आपने सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस दिख जाएगा। आपने यहाँ पे इसे जूम करना है, ठीक है। जूम कर दिया। जूम करने के बाद आप ध्यान से देखना है, यहाँ पे एक ऑप्शन है, आपने इसे अनटिक करना है। वो कौन सा है, आपने जाना है ये पावर वाला ऑप्शन दिख रहा है ना, ये आपने इसको यहाँ से अनटिक कर देना है। कर दिया। अब आपने बैक आ जाना है, ठीक है। बैक आने के बाद, ठीक है, बैक आ गए। तो इससे क्या होगा, आप ध्यान से देखना, इससे ये होगा कि आपका डिवाइस का ये जो क्रोम ब्राउज़र है ना, ये फालतू में जो है कोई भी जो आपके जंक फाइल्स होती है ना, उनको अपने में नहीं रखेगा, उन्हें डिलीट कर देगा, ठीक है। इससे क्या होगा, आपकी बैटरी परफॉर्मेंस बढ़ जाएगी, मतलब कि आपकी बैटरी की जो एक दो घंटे जो है इसका बैकअप बढ़ जाएगा। आप इसे यूज़ करेंगे तो आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि हाँ, हमारी बैटरी थोड़ा पहले से फ़र्क पड़ा है, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट यहाँ पे सेटिंग के बारे में बात करेंगे, तो इसी की क्रोम में ही सेटिंग मिलेगी, तो वो कौन सी है, ठीक है। हम लोग को यहाँ पे ओपन करते हैं, बहुत ही कमाल का है, देख, देखते रहिए। तो जैसे कि आप क्रोम ब्राउज़र यूज़ करते हैं, लेकिन आप इसके सभी फीचर यहाँ पे यूज़ नहीं कर पाते हैं। जैसे कि आप कैलकुलेशन करते हैं या फटाफट आप मान लो कि आप अपने क्रोम ब्राउज़र यहाँ पे ओपन किया है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कुछ कैलकुलेशन करता हूँ, ध्यान से देखना। तो यहाँ पे फाइव प्लस कहाँ गया, फाइव प्लस फाइव, तो नीचे आ गया टेन। फॉर एग्जाम्पल अब मैं करता हूँ फाइव, ठीक है, उसके बाद करता हूँ यहाँ पे माइनस फाइव, ठीक है, तो यहाँ पे आ गया, ठीक है, यहाँ पे ज़ीरो आ गया। यहाँ पे आप कैलकुलेशन कर सकते हैं बहुत ही इजी तरीके से, मतलब आपका ये कैलकुलेटर का काम भी करता है। आप यहाँ पे कोई भी जो है मैथमेटिकली क्वेश्चन जो यहाँ पे फाइंड आउट कर सकते हैं, सिंपली आपने यहाँ पे लिखना है, तो यहाँ पे टोटल यहाँ पे नीचे आके सब कुछ ही आपको रिजल्ट यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। बहुत ही कमाल की ट्रिक है, इसको आप यूज़ कर सकते हैं, खासकर जो स्टूडेंट्स हैं इसका आप यूज़ कर सकते हैं एज ए कैलकुलेटर। अब हम नेक्स्ट लास्ट सेटिंग के बारे में बात करेंगे जो कि बहुत ही खास है, वो क्या है अब हम उसके बारे में बात करेंगे। तो उसके लिए फिर से आपको यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र पे क्लिक करना है, यहाँ पे फिर आपने यहाँ पे जाना है, यहाँ पे आपने फिर टाइप करना है क्रोम, ठीक है, क्रोम, ध्यान से देखना, फिर आपने स्लैश ठीक है। जैसे जैसे मैंने टाइप किया वैसे वैसे आपने टाइप करना है सेम टू सेम, ठीक है। फिर उसके बाद लिखना है आपने स्लैश लगा के डबल स्लैश, फिर ठीक है, फिर आपने यहाँ पे लिखना है फ्लैग, फ्लैग्स आ गया। जैसे तो ये जैसे मैंने लिखा वैसे आपने लिखना है Chrome slash double slash flags, ठीक है। यहाँ पे आपने क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो अब इस ट्रिक को करने के बाद आपकी जो डिवाइस की Downloading Speed है वो बढ़ जाएगी क्रोम ब्राउज़र की, ठीक है। क्रोम ब्राउज़र में आप कुछ भी डाउनलोड करते हैं ना, उसकी स्पीड डबल हो जाएगी। वो कैसे होगी अब देखने वाली बात है, ठीक है। आपने यहाँ पे सर्च करना है P A R A L आ गया। आपने पैरेलल डाउनलोडिंग यहाँ पे सर्च करना है। देखो तो यहाँ पे पैरेलल डाउनलोडिंग आ गया ना यहाँ पे। अब क्या करना है यहाँ पे देखने वाली बात है, आपने जाना है डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करना है, यहाँ पे कर दिया। डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करने के बाद आपने क्या करना है, इसे इनेबल करना है, डिसेबल नहीं करना है। यहाँ पे आपने सिंपली इसे इनेबल कर देना है। इनेबल कर दिया, ठीक है। फिर आ गया नीचे रीलॉन्च। इनेबल करने के बाद आपको नीचे ऑप्शन देखने को मिलेगा रीलॉन्च, ठीक है। ध्यान से देखना आप, रीलॉन्च पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। रीलॉन्च करने के बाद आपका जो क्रोम ब्राउज़र है वो दोबारा से ओपन हो गया, ठीक है, रीलॉन्च हो गया मतलब। इससे क्या होगा, ठीक है, इससे ये होगा ना कि आपकी जो Downloading Speed है वो पहले से बढ़ जाएगी। अगर आपको यकीन नहीं होता है ना तो आप ट्राई कीजिए, आप इसे यूज़ कीजिए तो आपको पता चल जाएगा कि आपकी Downloading Speed यहाँ पे बढ़ी या नहीं बढ़ी। क्योंकि क्रोम ब्राउज़र ऐसा ब्राउज़र है ना जो कि बिल्कुल सिक्योर है और आप इसे कोई भी आप थर्ड पार्टी, अ, ब्राउज़र यूज़ मत कीजिएगा, क्योंकि ये सबसे बढ़िया ब्राउज़र है, यही सबसे कमाल का ब्राउज़र है, गूगल वालों का है। तो आप इसे यूज़ कीजिए, आपकी Downloading Speed hundred and one percent बढ़ जाएगी। तो ये था आज का वीडियो। मैं आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। So bye bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।